सो हेलो एवरीवन, यदि आप भी बिहार बोर्ड के दसवीं कक्षा के स्टूडेंट हैं और आप भी 16 February 2023 को सामाजिक विज्ञान का एग्जाम पेपर देने जा रहे हैं तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम आप सभी को बताने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक से लेकर अस्सी तक का सामाजिक विज्ञान का ऐसा इंपॉर्टेंट vvi objective question जो कि आपके 16 February 2023 को होने वाले मैट्रिक एग्जाम पेपर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही आने वाली हर दसवीं कक्षा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो आप सभी को देखने को मिल सके। हालांकि ये फाइनल एग्जाम का रिवीजन वीडियो है, इसलिए आपको ये शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को जरूर देखना चाहिए। देखिए, सबसे पहला सवाल क्वेश्चन नंबर एक में दिया गया है कि यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान विशेष प्रेरणा स्रोत रहा। तो याद रखिएगा, यूरोप वासियों के लिए यूनान देश का साहित्य ज्ञान एवं विज्ञान विशेष प्रेरणा स्रोत रहा। तो क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं। तो आप सभी को बता दें कि इटली और जर्मनी जो है वर्तमान में यूरोप महादेश के अंतर्गत आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यूरोप। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तीन में दिया गया है कि रूस में जार का क्या अर्थ होता है। आप सभी को बता दें कि रूस के जो भी जो भी शासक यानी सम्राट हुआ करते थे उन्हीं सम्राट को जार कहा जाता था। तो रूस में जार का क्या अर्थ होगा, तो रूस का सम्राट हो जाएगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर चार में दिया गया है कि हिंद चीन क्षेत्र में कौन से देश आते हैं। आप सभी को बता दें कि हिंद चीन क्षेत्र में कंबोडिया, वियतनाम और लाओस आते हैं। और मैट्रिक एग्जाम पेपर 2022 में भी ये सवाल पूछा गया है कि इनमें से कौन सा राष्ट्र हिंद चीन में शामिल नहीं था। तो याद रखिएगा, कंबोडिया, वियतनाम और लाओस के अलावा कोई भी देश का नाम दिया जाएगा तो वहीं आपका आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला सवाल क्वेश्चन पाँच को देख लेते हैं। क्वेश्चन पाँच कहता है कि वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के दौरान दी गई थी। तो आप सभी को बता दें कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बारदोली किसान आंदोलन के दौरान दी गई थी। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। एक बार जल्दी से आप लोग वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर लीजिए और चैनल पर नए होंगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिए ताकि आगे आने वाली हिंदी और संस्कृत का वीडियो मिल सके। देखिए अगला सवाल क्वेश्चन छः कहता है कि जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है। तो आप सभी को बता दें कि जनसंख्या का जो घनत्व है वो सबसे अधिक महानगर में होता है। और बिहार का कौन से जिला जनसंख्या के दृष्टिकोण से अग्रणी है, तो आप सभी को मालूम होगा कि बिहार का पटना जिला जनसंख्या के दृष्टिकोण से सबसे आगे है। और भारत का कौन सा राज्य जनसंख्या के दृष्टिकोण से सबसे अग्रणी यानी सबसे प्रथम स्थान पे है, तो उस राज्य का नाम यूपी है यानी उत्तर प्रदेश है।
उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन सात में दिया गया है कि भारत के लिए पहला फैक्ट्री एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था। तो आप सभी को बता दें कि भारत के लिए सबसे पहला जो फैक्ट्री एक्ट है वो सन अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में पारित किया गया। उसके बाद में कहता है कि गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे। तो आप सभी को बता दें कि गिरमिटिया मजदूर जो है ये बिहार के पश्चिमी क्षेत्र से भेजे जाते थे। यहाँ से मैट्रिक एग्जाम पेपर में ये भी सवाल देखने को मिला था कि गिरमिटिया मजदूर किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा गिरमिटिया जो मजदूर है ये अनुबंधित मजदूर को कहा जाता है। उसके बाद में कहता है कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए किस पत्र ने रातों रात अपनी भाषा बदल दी थी। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अमृत बाजार पत्रिका ने रातों रात अपनी भाषा बदल दी थी। तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ था। आप सभी को मालूम होगा कि पूर्ण स्वराज दल की जो स्थापना है ये सन 1923 ईस्वी में हुआ था, जिसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास है। और यहीं 1930 ईस्वी में जो पूर्ण स्वराज पार्टी का जो गठन हुआ था, इसी के द्वारा लाहौर अधिवेशन में सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव पारित किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, लाहौर अधिवेशन। उसके बाद में कहता है कि भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था। तो आप सभी को बता दें कि भारत के तारापुर स्थान पे पहला परमाणु विद्युत ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था। उसके बाद में क्वेश्चन बारह को देखिए कि प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है। तो आप सभी को बता दें कि प्राकृतिक जो गैस है ये चूना पत्थर नहीं बल्कि पेट्रोलियम के साथ पाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत क्या हो जाएगा। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि यहाँ पे ऊर्जा का कोयला, विद्युत, पेट्रोलियम ये पारंपरिक स्रोत है, लेकिन सौर ऊर्जा ये गैर पारंपरिक स्रोत माना जाता है। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि भोपाल त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था। आप सभी को बता दें ये सन उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में भोपाल गैस कांड हुआ था और यहाँ पे मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हो गया था। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, मिथाइल आइसोसाइनाइड। इसके बाद में क्वेश्चन पंद्रह को देखिए। क्वेश्चन पंद्रह कहता है कि फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ स्थित है। तो दोस्तों याद रखिएगा फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र जो है ये पश्चिम बंगाल में स्थित है और पश्चिम बंगाल इस एग्जाम पेपर में आपके एक सवाल आना तय है। यहीं से पूछा जाता है कि चावल का खेती सबसे ज़्यादा कहाँ पे की जाती है, तो पश्चिम बंगाल में की जाती है। और यहाँ पे टाइगर रिजर्व कहाँ पे स्थित है, तो ये जो टाइगर रिजर्व है सुंदरवन टाइगर रिजर्व, ये भी पश्चिम बंगाल में स्थित है।
उसके बाद में कहता है कि संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है और चिड़ियाघर से संबंधित एक सवाल पूछे जाएंगे तो याद रखिएगा संजय गांधी जैविक उद्यान यानी पटना का चिड़ियाघर का नाम है और ये पटना में स्थित है। उसके बाद में पूछे जाएंगे कि भरतपुर पक्षी किस राज्य में स्थित है, तो याद रखिएगा राजस्थान में स्थित है। उसके बाद में पूछा जाता है कि गिर राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है, तो ये भी याद रखिएगा गुजरात में स्थित है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो ये उत्तराखंड में है दोस्तों। उसके बाद में कहता है कि मंदहार हिल किस जिला में स्थित है। आप सभी को बता दें कि मंदहार पहाड़ी का है, हालांकि आपका जो मॉडल पेपर दिया गया है उसमें क्वेश्चन है कि मंदहार पहाड़ी किस जिला में स्थित है, तो याद रखिएगा बांका में, या मंदहार हिल किस जिला में स्थित है, तो ये भी बांका में है। उसके बाद में कहता है कि ऊंचावच प्रदर्शन के लिए हैस्यूर विधि का विकास किसने किया था। आप सभी को बता दें कि ऊंचावच प्रदर्शन करने के लिए जो हैस्यूर विधि का विकास किए थे वो लेहमान महोदय ने किया था। तो क्वेश्चन अठारह का राइट ऑप्शन बी होगा लेहमान। उसके बाद में अगला सवाल कहता है कि सासाराम नगर का विकास कब हुआ था। तो देखिए सासाराम नगर का जो विकास हुआ था ये मध्य युग में हुआ था। और सासाराम नगर में किस ऐतिहासिक शासक का मकबरा है ये भी पूछा जाए तो याद रखिएगा शेरशाह सूरी का मकबरा है। उसके बाद में कहता है कि सीमेंट उद्योग का प्रमुख कच्चा माल क्या होता है, तो आप सभी को मालूम होगा कि सीमेंट उद्योग का जो प्रमुख कच्चा माल है वो चूना पत्थर होता है। तो क्वेश्चन नंबर बीस का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि भारत में राष्ट्रीय स्तर पर पंचायती राज की स्थापना कब हुई थी। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि भारत में राष्ट्रीय स्तर पर पंचायती राज की जो स्थापना हो गई थी ये हुई थी सन उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में, यानी राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। उसके बाद में कहता है कि बिहार में पंचायती राज का स्वरूप क्या है, तो आप सभी को बता दें कि बिहार में पंचायती राज का स्वरूप ग्राम पंचायत भी है, पंचायत समिति भी है और जिला पार्षद भी है, इसलिए राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा इनमें से सभी। उसके बाद में कहता है कि इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है, तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो इंडिका पुस्तक के जो लेखक है वो मेगास्थनीज है। और मेगास्थनीज कहाँ का निवासी था, तो ये भी याद रखिएगा ये यूनान का राजदूत था। और अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे, तो ये भी याद रखिएगा कौटिल्य यानी चाणक्य, और उन्हीं का नाम है विष्णुगुप्त। उसके बाद में कहता है कि भारत में सर्वप्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई थी, तो याद रखिएगा भारत में सबसे पहले नगर निगम की स्थापना चेन्नई में की गई थी। यदि चेन्नई नहीं दिया जाएगा तो आपके मॉडल पेपर में इसका आंसर मद्रास दिया गया है, तो ये भी याद रखिएगा। उसके बाद में कहता है कि संघ सरकार का उदाहरण क्या है, तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि संघ सरकार का जो उदाहरण है वो अमेरिका है। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा अमेरिका।
उसके बाद में कहता है कि चिपको आंदोलन का प्रारंभ किस राज्य से हुआ था? तो याद रखिएगा चिपको आंदोलन का जो शुरुआत है वह उत्तराखंड राज्य से हुआ था। यहाँ पे सवाल इस प्रकार से पूछे जाते हैं कि चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो सुंदरलाल बहुगुणा थे। चिपको आंदोलन उत्तराखंड में चलाया गया एक ऐसा आंदोलन था जिसमें आस पड़ोस के सभी लोग पेड़ से जाकर चिपक जाते थे और पेड़ के काटने वालों को मारकर भगा दिया करते थे। इसका नेतृत्व सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा किया गया था। फिर कहता है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन संबंधित है। तो दोस्तों नर्मदा बचाओ आंदोलन ये जो संबंधित है पर्यावरण से, और नर्मदा बचाओ आंदोलन किसने चलाया था? तो मेधा पाटेकर ने चलाया था। फिर कहता है कि सूचना का अधिकार कानून कब बना था? तो याद रखिएगा कि सन 2005 की बात है जब सूचना के अधिकार संबंधी कानून बनाया गया था। उसके बाद में कहता है कि बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो आप सभी को बता दें कि बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व डॉक्टर जयप्रकाश नारायण ने किया था। उसके बाद में अगला सवाल ये पूछा गया है कि निम्नलिखित में से प्राथमिक क्षेत्र किसे कहा जाता है? देखिए अर्थव्यवस्था के क्षेत्र से संबंधित एक सवाल जरूर एग्जाम पेपर में देखने को मिलेगा। पूछा जाएगा कि प्राथमिक क्षेत्र में क्या आता है? तो याद रखिएगा प्राथमिक क्षेत्र में कृषि आता है, द्वितीयक क्षेत्र में उद्योग आता है और तृतीयक क्षेत्र में सेवा आता है। हालांकि प्राथमिक क्षेत्र में कृषि तो कहीं नहीं दिया गया है, इसलिए सही जवाब इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो आप सभी को बता दें कि योजना आयोग के जो पद अध्यक्ष होते हैं ये प्रधानमंत्री होते हैं। और योजना आयोग को कौन भंग कर सकता है? तो प्रधानमंत्री कर सकता है। और योजना आयोग को भंग कब किया गया? तो ये सन 2014 ईस्वी में किया गया। किसके द्वारा? तो वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। उसके बाद में कहता है कि भारत में वित्तीय वर्ष कब होता है? तो देखिए भारत में जो वित्तीय वर्ष होता है वो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक होता है। उसके बाद में कहता है कि दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया था? दोस्तों बात है सन अठारह सौ अड़सठ ईस्वी को, जब दादा भाई नौरोजी के द्वारा भारत में सबसे पहले राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया गया था। और इसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन चौंतीस को देखिए, कहता है कि मुद्रा के कार्य है। देखिए मुद्रा का काम है मूल्य का मापक भुगतान का साधन है, तो मुद्रा मापन संचयन भुगतान सभी होगा, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अतः क्वेश्चन नंबर चौंतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन पैंतीस को देख लीजिए। क्वेश्चन पैंतीस कहता है कि भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? तो आप सभी को बता दें कि भारत की जो वित्तीय राजधानी है ये मुंबई शहर को कहा जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, मुंबई। उसके बाद में कहता है कि कौन बीमारू राज्य नहीं है? आप सभी को बता दें बीमारू राज्य यहाँ पे उड़ीसा भी है, मध्य प्रदेश भी है और बिहार भी है, लेकिन कर्नाटक एक ऐसा राज्य है जो बीमारू राज्य के श्रेणी में नहीं आता है।
उसके बाद में कहता है कि इनमें से कौन सा बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है। देखिए बहुराष्ट्रीय कंपनी किसे कहते हैं, तो वैसे कंपनी जो एक देश में नहीं बल्कि अनेक देशों में अपना व्यापार करती है उसे ही बहुराष्ट्रीय कंपनी कहते हैं। जैसे कि Ford Motor, Samsung, Coca Cola, ये सभी बहुराष्ट्रीय कंपनी है, लेकिन संतोष बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है। उसके बाद में कहता है कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई थी, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ छियासी ईस्वी की बात है जब भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कर दी गई थी। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद में कह रहा है कि महासागर के तले में होने वाले कंपन को किस नाम से जाना जाता है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि पृथ्वी में होने वाले कंपन को भूकंप के नाम से जाना जाता है और समुद्र में होने वाले कंपन को सुनामी के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा सुनामी। यहाँ पे पूछे जाते हैं सुनामी किस भाषा का शब्द है, तो याद रखिएगा जापानी भाषा का शब्द है। और 26 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भयंकर सुनामी आया था, तो ये हो जाएगा बंगाल की खाड़ी में। उसके बाद में कहता है कि मलबे के नीचे दबे हुए लोगों का पता लगाने के लिए किस यंत्र की मदद ली जाती है, तो उस यंत्र का नाम है इंफ्रारेड कैमरा। यदि इंफ्रारेड कैमरा नहीं रहेगा तो प्रशिक्षित कुत्ता रहेगा। तो इस प्रकार से आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बता दिए हैं social science का एक से लेकर चालीस तक का ऐसा इंपोर्टेंट vvi objective question जो कि आपके 16 February 2023 को होने वाले मैट्रिक एग्जाम पेपर के लिए काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आशा करते हैं कि आज के वीडियो आप सभी को पसंद आया हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो हमारे इस YouTube channel math and magic tips को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में संस्कृत तथा social science के एक और नए इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।